तो आज हम आंकड़ों का प्रबंधन या अंग्रेजी में डेटा Handling के बारे में पढ़ेंगे। तो अब हम आलेख या ग्राफ के प्रकार के बारे में पढ़ेंगे। पहला ग्राफ या आलेख का प्रकार जो हम देखने वाले हैं, वो है चित्रोलेख या pictograph. इस चित्र में एक pictograph का उदाहरण दिया गया है। यहाँ पर एक कक्षा में बच्चों के द्वारा बच्चों के द्वारा खेले जाने वाले खेलों के बारे में बताया गया है। यहाँ पर हर एक गेंद 10 बच्चों के बराबर है। तो इससे हमें क्या समझ आता है? बेसबॉल में पाँच गेंद बने हुए हैं, यानी कि इसे 50 बच्चे खेलते हैं। फुटबॉल में तीन गेंद बने हुए हैं, मतलब इसे 30 बच्चे खेलते हैं। और सॉकर में छह गेंद बने हुए हैं, यानी कि इसे 60 लोग खेलते हैं। हॉकी में दो गेंद बने हुए हैं, यानी इसे 20 लोग खेलते हैं। और बास्केटबॉल में चार गेंद बने हुए हैं, यानी कि इसमें 40 बच्चे खेलते हैं। इस प्रकार हम pictograph को पढ़ सकते हैं। दूसरा ग्राफ या आलेख जिसके बारे में हम पढ़ने वाले हैं वो है दंड आलेख या bar graph. इस चित्र में एक दंड आलेख या bar graph का उदाहरण दिया गया है। इस चित्र में हम कक्षा के विद्यार्थियों के मनपसंद कलर का आलेख बना रहे हैं। तो यहाँ पर लाल 23 बच्चों या 23 बच्चों का मनपसंद कलर, ब्लू 15 बच्चों का मनपसंद कलर है, ये ग्रीन 10 बच्चों का मनपसंद कलर है। और ब्लैक पाँच बच्चों का और पिंक दो बच्चों का। इस तरह के, इस तरह से हम एक bar graph या दंड आलेख को पढ़ सकते हैं। अब तीसरा आलेख जो हम पढ़ने वाले हैं वो द्विदंड आलेख या double bar graph है। यह ग्राफ, यह double bar graph का इस्तेमाल हम तब करते हैं जब हम दो सामान्य वस्तुओं की तुलना करना चाहते हैं। जैसे इस चित्र में एक double bar graph का उदाहरण दिया गया है। इसमें दो कार दो कार डीलर्स के व्यापार की तुलना की गई है।
अब एक उदाहरण। नीचे दी हुई सूचना को निरूपित करने के लिए एक उपर्युक्त आलेख खींचिए। अब यहाँ पर एक घड़ी घड़ी बेचने वाले द्वारा ये बनाया जा रहा है। यहाँ पर वह महीने द्वारा बेची गई घड़ी का चित्रण कर रहा है। तो जुलाई में वो हज़ार घड़ियाँ बेचता है, अगस्त में पंद्रह सौ, सितंबर में भी पंद्रह सौ, अक्टूबर में दो हज़ार और नवंबर में ढाई हज़ार। तो जब तुम पीछे दिए गए उदाहरण का चित्रण करोगे तो तुम्हें कुछ ऐसा मिलेगा। अब हम आंकड़ों का संगठन के बारे में पढ़ेंगे। असंगठित रूप में प्राप्त आंकड़े यथाप्राप्त आंकड़े कहलाते हैं। उदाहरण के तौर पर अगर हम किसी लोगों के समूह को उनके मनपसंद फल का नाम पूछे तो उनके जवाब कुछ इस प्रकार होंगे। यह एक असंगठित आंकड़ों का उदाहरण है। अगर हमें इसी आंकड़ों को संगठित में परिवर्तित करना है तो हमें उसे इस प्रकार लिखना होगा। किसी भी विषय की मिलन चिन्ह की संख्या उस विषय की बारंबारता कहलाती है। यह जो टेबल लिखी गई है, इसे हम बारंबारता बंटन सारणी कहते हैं या अंग्रेज़ी में एक फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल कहते हैं। अब हम वृत्त आलेख या pie chart के बारे में पढ़ेंगे। एक pie chart का उदाहरण यहाँ दिया गया है। यहाँ पर प्रत्येक त्रिज्या खंड का साइज़ या आमाप उसके द्वारा निरूपित क्रियाकलाप या सूचना के समानुपात, समानुपाती होता है। अब हम pie chart खींचना सीखेंगे। उदाहरण के तौर पर यहाँ पर एक टेबल दी गई है, इसका pie chart हम बनाएँगे। यहाँ पर पचास प्रतिशत एरिया चॉकलेट चॉकलेट को जाएगा, पच्चीस प्रतिशत एरिया वैनिला को जाएगा और पच्चीस प्रतिशत एरिया अन्य प्रकार के आइसक्रीमों को जाएगा। तो जब हम इसका pie chart देखेंगे तो वो ऐसा कुछ होगा। यह चॉकलेट वाला एरिया है जो 50 प्रतिशत होना चाहिए था और है। यह हमारा वैनिला वाला एरिया है जो 25 प्रतिशत होना चाहिए था और है।
और ये हमारा अन्य प्रकार वाला एरिया है, जो भी पच्चीस प्रतिशत होना चाहिए था और पच्चीस पच्चीस प्रतिशत ही है। सहयोग और प्रायिकता। ऐसा प्रयोग जिसमें प्रयोग करने से पहले किसी परिणाम का आना निश्चित ना हो, यादृच्छ या यादृच्छ प्रयोग कहलाता है। उदाहरण, सिक्का उछालना। समसंभावित परिणाम। दो या दो से अधिक परिणाम समसंभावित तब होते हैं जब प्रत्येक परिणाम के होने का संयोग या चांस एक ही होता है। उदाहरण के तौर पर जब हम पासे फेंकते हैं तो एक से छह तक सारे अंकों की आने का संयोग एक ही होता है, तो सारे अंकों का आने का परिणाम समसंभावित होते हैं। अब हम प्रायिकता या प्रोबेबिलिटी के बारे में पढ़ेंगे। किसी भी परिणाम की प्रायिकता उस परिणाम को देने वाले परिणामों की संख्या डिवाइडेड बाय संप्रायिक परिणामों की संख्या होती है। उदाहरण पे तो, उदाहरण के तौर पर पास पासे फेंकने की स्थिति में दो नंबर दो अंक आने की प्रायिकता वन बाय सिक्स होती है। ये कैसे आता है? अब दो देने की दो देने का एक ही परिणाम है तो one divided by the total number of परिणाम जो है वो एक से छः अंक आने का है, छः परिणाम है, तो हमें वन बाय सिक्स मिलता है। किसी भी प्रयोग में एक परिणाम या परिणामों का समूह एक घटना या इवेंट कहलाता है। अब हम एक उदाहरण देखते हैं। अगर हम थैले में चार लाल और दो पीली गेंद रख दें और इसमें से बिना किसी भी गेंद को देखे एक गेंद उठाए तो लाल गेंद मिलने की क्या प्रायिकता है? तो यहाँ पर कुल छह परिणाम हो सकते हैं। इसमें से लाल गेंद आने का परिणाम चार है। तो जो हमने प्रायिकता के बारे में तुम्हें बताया था, उससे लाल गेंद निकलने की प्रायिकता फोर बाय सिक्स हो जाती है या टू बाय थ्री। इसी प्रकार पीली गेंद निकलने की प्रायिकता टू बाय सिक्स या वन बाय थ्री हो जाती है। तो मैं आज की कक्षा यहीं पर समाप्त करता हूँ। मुझे शांति से सुनने के लिए आप लोगों का धन्यवाद।